तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बातों को। सबसे पहले हम लोग सर्वाइवर सीरीज वॉर गेम से। तो WWE का जो अगला इवेंट होगा क्राउन ज्वेल के बाद वो सर्वाइवर सीरीज वॉरगेम्स ही होने वाला है। इस साल का आखिरी इवेंट भी। अब कंफर्म नहीं है कि वॉरगेम्स ही होगा, वो सिर्फ अपडेट्स के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ। चांसेस है कि हो सकता है, अभी के हिसाब से अच्छे खासे चांसेस हैं। वॉरगेम्स को लेके रेसल वोट्स की तरफ से भी रिपोर्ट आई निकल के सामने, काफ़ी ट्रस्टेड सोर्स है, बताने की जरूरत है नहीं कि कितना रिलायबल है कितना नहीं, काफ़ी सारे लोग जानते हैं इनको। तो ऐसे में जो है रिपोर्ट क्या कहती है वो मैं आपको पढ़ के बताता हूँ, स्क्रीनशॉट देख लो आप लोग, फिर इसको ट्रांसलेट करता हूँ। सो अकॉर्डिंग टू रेसल वोट्स यहाँ पे बताया जा रहा है regarding War Games, I am told creative within WWE has gone back and forth for a while now on the matchup for Survivor Series. Within the last few weeks, the thought was to keep the story only on the Raw side of things, but the sense from a source is that has now changed. तो बताया जा रहा है कि WarGames के रिगार्डिंग इनको पता ये चला कि WWE रिसेंटली में काफ़ी बैक एंड फोर्थ गई है इसको लेके, डिसीजंस चेंज कर रही है, then revert back कर रही है। तो WWE काफ़ी बैक एंड फोर्थ जा रही है। जो लास्ट डिस्कशन WWE ने करी थी जब इनको मालूम चली थी ये सारी अपडेट्स, तो उस टाइम WWE जो है सिर्फ इसको रॉ एक्सक्लूसिव रखना चाह रही थी, यानी कि जो दोनों टीम्स होती वो मंडे नाइट रॉ स्पेशल होती, यानी कि मंडे नाइट रॉ एक्सक्लूसिव होती, स्मैकडाउन के सुपरस्टार्स उसमें नहीं होते। लेकिन अभी इनके सोर्सेस ने इनको ऐसा इंडिकेट करा है, बताया है कि ये जो प्लान सब चेंज हो चुका है एंड WWE अब स्मैकडाउन की तरफ भी फोकस कर रही है, यानी कि WWE जो स्मैकडाउन के भी सुपरस्टार्स को वॉरगेम्स के अंदर डालना चाहती है। तो WWE आखिर सिर्फ रॉ के सुपरस्टार्स के बारे में सोच ही क्यों रही थी पहले, वो तो मुझे नहीं पता। आखिर ऐसा आप सोच भी कैसे सकते हो जब आपके पास स्मैकडाउन में इतने बड़े सुपरस्टार्स हैं। तो पहले तो काफ़ी स्टूपिड था अगर WWE ऐसा सोच रही थी तो, लेकिन खैर ठीक है, अभी के हिसाब से WWE स्मैकडाउन के सुपरस्टार्स को भी इंक्लूड करने वाली है वॉरगेम्स मैच के अंदर। एंड पॉसिबिलिटी आपको जो है काफ़ी सारे सुपरस्टार्स की हो सकती है कि देखने को मिल सकते हैं मैच के अंदर, काफ़ी सारे नेम्स है। WWE चाहे तो काफ़ी सारे ऑप्शंस को एक्सपेरिमेंट कर सकती है, लेकिन जो सबसे प्रोबेबल दिख रहा है वो दिख रहा है फाइव ऑन फाइव ये वाला match, Cody Rhodes, Sami Zayn, Kevin Owens, Jey Uso and LA Knight versus Roman Reigns, Solo Sikoa, Jimmy Uso, Damian Priest and Finn Balor, यानी कि judgement day and blood line साथ में आ सकती है Cody Rhodes, Kevin Owens, Sami Zayn, Jey Uso and LA Knight के अगेंस्ट जाने के लिए, प्रोबेबली ऐसा बताया जा रहा है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि जुड़ी हुई है Baron Corbin को लेके। Baron Corbin को हमेशा लोग इंसल्ट करते रहते हैं। मुझे अभी तक ये सही बताऊं मुझे पता नहीं चली कि आखिर लोग Baron Corbin को क्यों हेट करते हैं। जब मैंने 2016 के अंदर पहली बार Baron Corbin को देखा था तो मुझे बहुत अच्छे लगे थे वो कि हाँ भाई इस बंदे के अंदर वो एग्रेशन है, वो गुस्सा दिखता है Baron Corbin के अंदर। उस टाइम मेरा ये रिएक्शन था। अभी तो सबने इतना निगेटिव बना दिया तो मुझे भी लगता है कि हाँ कुछ तो गड़बड़ होगी, लेकिन एक्चुअली ऐसा है नहीं। अगर मैं ढंग से सोचूँ तो Baron Corbin को अननेसेसरी हेट मिलती है। Baron Corbin की तरह कई सारे आपको ऐसे सुपरस्टार मिल जाएंगे जो कि बिल्कुल सेम परफॉर्म करते हैं, same promo work, same in ring style wrestling, लेकिन फिर भी Baron Corbin को अननेसेसरी हेट मिलती है। तो ये तो मानने वाली बात है कि कुछ सुपरस्टार्स को लोग नज़र पर चढ़ा लेते हैं, जैसे नाया जैक्स हो गई, एक बार इन्होंने गलती करी, दो बार करी, तो बस उसको लेके अब पकड़ के पूरी ज़िंदगी कोसना है। तो ये सेम चीज़ Baron Corbin के साथ भी है एंड अभी तक उनको जो है वो रिस्पेक्ट नहीं मिलती है जो कि शायद एक प्रोफेशनल रेसलर डिजर्व करता है। काफ़ी Baron Corbin अपसेट रहते हैं फॉर श्योर इस चीज़ को लेके। तो ऐसे में जो है अभी रिसेंटली वो आए थे क्रिस वैन वेलियट के पॉडकास्ट में, काफ़ी सारे लोग आ रहे हैं अभी रिसेंटली इनके पॉडकास्ट के अंदर। एंड यहाँ पे इन्होंने एक बहुत ही इमोशनल बात कह दी है जिससे कि काफ़ी सारे लोग इमोशनल हो गए एंड अब अपने ओपिनियंस लोग चेंज कर रहे हैं, कह रहे हैं कि नहीं भाई मैं तो शुरू से ही कह रहा था कि इसके अंदर वो सारी चीज़ें हैं, इससे अननेसेसरी हेट मिल रही है। मुझे नहीं समझ आता कि लोग इतने हिपोक्रेट क्यों होते हैं। ठीक है, Baron Corbin की स्टेटमेंट क्या थी वो मैं आपको बता दूं। ये कहते हैं, I hope when I am done people go man I didn't realise it at the time but that dude was really really good. तो Baron Corbin कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि जब मैं डब्ल्यू डब्ल्यू से रिटायर हो जाऊँ, जब मेरा टाइम ख़त्म हो जाए, तो जो लोग मुझे हेट करते हैं अभी आगे जाके वो ये कहें कि भाई मेरे से गलती होगी, मैंने उस टाइम रियलाइज़ नहीं करा कि आखिर ये सुपरस्टार कितना बढ़िया था, कितना अच्छा था एंड इसके अंदर जो कैरिज्मा था वो शायद किसी और के अंदर नहीं था। तो ये सारी बातें Baron Corbin चाहते हैं कि retirement के बाद उनको लेकर हो। एंड मुझे बहुत अच्छे से याद है कि ये बात मैंने किसी सुपरस्टार को लेकर कही है, अब क्या इनको लेकर ही कही है या फिर किसी और को लेकर वो नहीं याद मुझे, लेकिन ये बात अभी रिसेंटली में ही मैंने कही है कि भाई जब सुपरस्टार रिटायर हो जाएगा तो लोग कहें कि भाई क्या टैलेंट था ये वो फलाना ढिमकाना, लेकिन जब रहेगा तो लोग उसे हेट करेंगे एंड अननेसेसरी हेट करेंगे। तो Baron Corbin का ये मैसेज लोगों तक पहुंचा है एंड लोग काफ़ी इमोशनल हो गए हैं पढ़ के। तो अब अपने ओपिनियंस चेंज करें तो मैं भी मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ कि अब बहुत सारे लोगों के ओपिनियंस चेंज होंगे, मास ओपिनियन चेंज होगा एंड डब्ल्यू डब्ल्यू शायद इस चीज़ को देख के Baron Corbin को एक मैसिव पुश दे। एक बार वो 2016 वाला Baron Corbin वो लंबे बाल के साथ देखने को मिल जाए भाई मज़ा आ जाएगा। अभी तो टकले हैं Baron Corbin, लेकिन बाल वाल ग्रो करे तो देन आई गेस वापस उन्हें उस लेवल का पुश एंड वो वाला कैरेक्टर डब्ल्यू डब्ल्यू दे सकती है। अगली स्टोरी कवर करते हैं जो कि है वाइपर Randy Orton को लेके। तो Randy Orton WarGames में सर्वाइवर सीरीज में प्रोबेबली वापस आ जाएंगे, काफ़ी सारे चांसेस हैं। रिपोर्ट्स हमने सुनी है, मल्टीपल रिपोर्ट्स रेसल वोट्स की तरफ से आई थी कि Randy Orton को लेकर डब्ल्यू डब्ल्यू मर्च वगैरह सब कुछ डन कर चुकी है एंड अब सिर्फ Randy Orton का रिटर्न कराना है जो कि प्रोबेबली सर्वाइवर सीरीज में हो जाएगा, नहीं तो उसी वीकेंड को मेंशन करा जा रहा है। इस सेम रिपोर्ट को कंफर्म करते हैं बूजर रेसलिंग वाले। अब चलो ये तो हमें पता चल गया कि अच्छे खासे चांसेस है कि Randy Orton वहाँ पे अपनी वापसी कर लेंगे, लेकिन क्या Randy Orton WarGames match के अंदर आ सकते हैं? अब आपको मालूम है, अभी मैंने जस्ट आपको बताया कि डब्ल्यू डब्ल्यू रॉ और स्मैकडाउन दोनों के सुपरस्टार्स को डालेगी एंड स्मैकडाउन से तो बिल्कुल कंफर्म है कि कौन कौन होने वाले हैं। स्मैकडाउन की तरफ से आपको देखने को मिल जाएंगे Roman Reigns and Solo Sikoa, Jimmy Uso, बाकी उधर जजमेंट डे के Damian Priest and Finn Balor. ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्मैकडाउन के सुपरस्टार्स ही स्मैकडाउन की टीम में होंगे, वो सिर्फ बताया जा रहा है कि दोनों ब्रांड्स के सुपरस्टार इंक्लूडेड होंगे। मंडे नाइट रॉ में प्रोबेबली डब्ल्यू डब्ल्यू ऐसा कर सकती है, यानी मंडे नाइट रॉ क्यों कह रहा हूँ मैं, जो बेबी फेस टीम होगी उसमें डब्ल्यू डब्ल्यू प्रोबेबली ऐसा कर सकती है कि एक स्पॉट खाली रख सकती है। अब WarGames 5 on 5 या 4 ऑन 4 जो भी कह लो, उसमें डब्ल्यू डब्ल्यू एक स्पॉट खाली रखेगी एंड अगर ऐसा कुछ करती है तो then वहाँ पे आपको पता है किसका रिटर्न हो सकता है। तो एक बहुत बेटर वे है Randy Orton के रिटर्न को बुक करने का।
I guess W W इसको करना जरूर से चाहेगी वॉर गेम्स टाइप मैच में, क्योंकि वॉर गेम्स जो मैच है वो एक ऐसा ही मैच है जिसमें कि एक सुपरस्टार भी आके पूरे मैच को पलट सकता है, क्योंकि एक एक करके अलग अलग टीम से सुपरस्टार्स एंटर करते हैं। तो इमेजिन करो आखिरी सुपरस्टार एंटर करेगा बेबी फेस की टीम से एंड वो Randy Orton हो, तो कितना मज़ा आ जाएगा। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि rhea ripley को लेके। तो कुछ टाइम पहले मैंने ये चीज़ आपके साथ डिस्कस करी है कि rhea ripley के रेन को लोग अब क्रिटिसाइज़ करना चालू कर रहे हैं, नॉट बिकॉज कि वो उस टाइटल के साथ अच्छा कुछ कर नहीं रही हैं, बट प्रोबेबली कि उस टाइटल से ऊपर शायद वो उठ चुकी हैं। कहने का मतलब ये है कि इस टाइटल के अलावा भी जो है rhea ripley काफ़ी कुछ कर रही हैं, तो उन्हें एक्चुअली चैंपियन रहने की ज़रूरत है नहीं। अगर उनसे चैंपियनशिप ले भी ली जाए तो उनके कैरेक्टर पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वो जजमेंट डे की लीडर हैं, बड़े सुपरस्टार्स के साथ सेगमेंट देती हैं, तो ऐसे में उन्हें इस टाइटल की नीड नहीं है, ये बात मैंने आपको कही थी। तो ऐसे में डब्ल्यू डब्ल्यू जो अब कंसिडर करना स्टार्ट भी कर चुकी है कि क्या हमें rhea ripley से टाइटल लेनी चाहिए। हालांकि ये बोलना बहुत मुश्किल है कि डब्ल्यू डब्ल्यू इनसे टाइटल ले लेगी। रेसलमेनिया तक मुझे लगता है कि rhea ripley चैंपियन रहेंगी, वहाँ पे ही जाके वो हारेंगी तो हारेंगी, वरना अदरवाइज उससे पहले उनसे टाइटल लेना शायद एक मिस्टेक भी हो सकती है डब्ल्यू डब्ल्यू की। लेकिन कहीं ना कहीं back stage behind the scenes इसको लेके अब थोड़ी कंसिडरेशन चालू हो चुकी है, क्योंकि rhea ripley टाइटल को आगे बढ़ा नहीं रही हैं इतने बड़े कैरेक्टर के साथ भी। इसमें उनकी गलती नहीं है, वो एक्चुअली में खुद टाइटल से इतनी आगे बढ़ चुकी है कि लोग टाइटल नहीं देखते, सिर्फ rhea ripley को देखते हैं। आखिरी स्टोरी कवर करते हैं जो कि solo sikoa को लेकर एंड कोई एक्यूरेट अपडेट नहीं है, सिर्फ एक ऊपर से छाली मलाई वाली चीज़ है जो कि मैं आपको बता दूं। Solo sikoa का सोलो रन, सोलो रन आने वाला है काफ़ी जल्दी। अब काफ़ी जल्दी से मतलब ये नहीं कि कल आ जाएगा, आ जाएगा थोड़े टाइम बाद आ जाएगा जब रोमन से वो सेपरेट हो जाएंगे तो। एंड सिंपल सी बात है, उसके बाद वो बेबी फेस की तरह वर्क करेंगे जस्ट लाइक जे उसो। शायद उस लेवल के बेबी फेस ना हो, उतने बार बोले ना हो, कम बोलेंगे, लेकिन स्टिल बेबी फेस वो रहेंगे एंड देख के वो वाइब्स आएगी, पॉजिटिव वाइब्स। तो ऐसे में solo sikoa जब इस टर्न में जाएंगे, इस सोलो रन में जाएंगे, तो ऐसे में जो है उनके थीम के साथ एंड उनके एट्रीब्यूट्स के साथ डब्ल्यू डब्ल्यू बहुत कुछ छेड़छाड़ करने वाली है, ऐसा कुछ बताया जा रहा है। बहुत सारे चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। तो ज़्यादा कुछ यहाँ पे है नहीं, सिर्फ इतना ही सा था कि सोलो रन में उनके साथ चेंजेस होंगे, थीम वगैरह सब कुछ चेंज होगा एंड पर बोले वो फिर भी नहीं होंगे, बोलेंगे कम ही। फिलहाल इस वीडियो के लिए यही कुछ अपडेट्स है। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। फॉलो कर सकते हैं मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पे। व्हाट्सएप चैनल के लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन कर सकते हैं आप लोग उसको भी। मिलते हैं अपने नेक्स्ट सॉफ्टवेयर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।